हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक ऐसी lunch की थाली जिसे आप Rakshabandhan में अपने भाई के लिए बना सकते हो। कोई Guest आ जाए अगर आपके घर में, तब भी आप इस थाली को फटाफट से बनाकर तैयार कर सकते हो। इसे बनाने में मुझे केवल एक से सवा घंटा लगा है। बस कुछ छोटी छोटी बातों का हम ध्यान रखेंगे तो हमारी जो ये थाली है ना, बिल्कुल परफेक्ट बनकर तैयार हो जाएगी। तो चलिए जल्दी से बनाते हैं आज के लंच को। तो सबसे पहले हम उन चीज़ों को बनाएँगे जिन चीज़ों को बनने में थोड़ा सा टाइम लगता है। तो मैंने यहाँ पे दो से तीन मीडियम साइज़ के प्याज ले लिए, इन्हें रफली काट कर मैंने पैन में डाल दिया है। अब हम और भी चीज़ें इसमें डालेंगे, जैसे मैंने इसमें दो से तीन चम्मच काजू डालें, एक चम्मच मेलन सीड्स, दो तेज़पत्ता, दो हरी इलायची, एक बड़ी इलायची, दो लौंग और एक चक्र फूल डालकर एक से डेढ़ गिलास मैंने इसमें पानी डाल दिया है। इसे ढककर पका लेंगे। और इसके बाद बनाएँगे हम kheer. तो आज मैं वर्मीसली यानी सेवई की kheer बना रही हूँ। तो मैंने कढ़ाई में कर लिया है एक चम्मच घी को अच्छे से गर्म, एक कटोरी वर्मीसली यानी सेवई हम इसमें डाल देंगे। अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे यानी थोड़ा सा भून लेंगे घी के साथ और उसके बाद इसमें एक लीटर दूध डाल देंगे। ऐसा करने से जो सेवई की kheer है ना, बहुत ही टेस्टी बनती है। अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे और मैंने यहाँ पे इसकी गैस की फ्लेम को ना यहाँ पे लो कर दिया है। टमाटर, काजू और मेलन सीड्स जो थे ना वो अच्छे से पक चुके हैं और सारा पानी भी इसका सूख गया है। तो इसमें जितने भी मैंने खड़े मसाले डाले थे ना उन्हें मैं निकाल लूँगी और इसे ठंडा करने के लिए रख दूँगी। तो यहाँ पे मैं बना रही हूँ आज आलू गोभी और मटर की सब्ज़ी भी। तो आलू को मैंने यहाँ पे पहले से ही बॉईल करके रखा हुआ है और इसके बाद हम गोभी को भी काट लेंगे और बीच-बीच में ना हम kheer को भी अच्छे से हिलाते रहेंगे। और सेवई अच्छे से पक चुकी है और मैंने इसमें एक छोटी करछी चीनी की डाल दी है। तो चीनी आप अपने अकॉर्डिंग जैसा भी आप मीठा खाते हो, कम ज़्यादा उसी के अनुसार डालें। और इसके बाद मैंने एक तड़का पैन ले लिया है। एक चम्मच घी में हम इसमें नट्स डाल देंगे। तो मैंने काजू लिए हैं, बादाम लिए हैं और सबसे लास्ट में मैंने इसमें किशमिश डाल दी है और इसको हम kheer के ऊपर डाल देंगे। अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे तो हमारी जो सेवई की kheer है वो बनकर तैयार होगी है और मैंने इसे ढक दिया है। तो चलिए इसके बाद बना लेते हैं आलू गोभी और मटर की सब्जी को। तो जिसके लिए मैंने ना यहाँ पे कढ़ाई में कर लिया है तेल को अच्छे से गर्म और अब हम इसमें तड़का लगाएँगे। तो इसमें मैंने एक छोटा चम्मच जीरा, एक छोटा चम्मच सौंफ, वन फोर्थ छोटा चम्मच मैंने इसमें मेथी दाना डाला है, दो सूखी लाल मिर्च, दो तेज पत्ता लिए हैं मैंने यहाँ पे क्योंकि वो दो मतलब छोटे थे ना इसीलिए। अगर आपके पास बड़े हों तो आप एक ही डालें। और हींग डाला है मैंने वन फोर्थ छोटा चम्मच। थोड़ा सा तेल में इसे भून लेंगे और उसके बाद हम इसमें ना गोभी डाल देंगे। इस तड़के को पंचफोड़न तड़का भी कहते हैं। और जैसे ही गोभी थोड़ा सा भून जाएगी तो उसके बाद हम इसमें आलू डाल देंगे। तो आलू मैंने पहले से ही बॉईल करके रखे हुए हैं। इसे दो बराबर भागों में हम मोटा-मोटा काट लेंगे और इसके बाद हम इसमें अदरक मिर्च का पेस्ट भी डालेंगे और इसमें मटर भी डालेंगे। इन सभी सब्जियों को हमने तेल के साथ थोड़ा सा भून लेना है और गैस की फ्लेम को हमें यहाँ पे मीडियम रखना है। ऐसा करने से ना हमारी जो सभी सब्जियाँ हैं वो अच्छे से भुन जाएँगी तेल में और इसमें एक अच्छा कलर भी आ जाएगा।
आलू गोभी मटर की इस सब्ज़ी को हम बिना लहसुन प्याज के बनाकर तैयार कर रहे हैं और इस तरीके से अगर हम इसे बनाते हैं ना तो ये बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। आप इसे पूड़ियों के साथ, पराठे के साथ, किसी के साथ भी खा सकते हैं। और इसमें मैंने बहुत ही कम मसाले डाले हैं तो नमक डाला है मैंने स्वाद अनुसार। एक छोटा चम्मच हम इसमें हल्दी का पाउडर का डाल देंगे। एक छोटा चम्मच हम कश्मीरी लाल मिर्च यानी देगी मिर्च भी इसको बोलते हैं, डाल देंगे। और इसमें एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच मैंने इसमें किचन किंग मसाला डाला है। अच्छे से इन सभी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे आलू गोभी में और तब तक मिक्स करेंगे ना जब तक कि ये सारे मसाले इन सभी में अच्छे से कोट ना हो जाएँ। और हमारी जो सब्ज़ी है वो बन चुकी है और मैंने इसे निकाल दिया है अलग से एक बर्तन में। तो चलिए अब बना लेते हैं मलाई कोफ्ता। तो मलाई कोफ्ता बनाने के लिए मैंने यहाँ पे दो उबले हुए आलू ले लिए हैं और इन आलूओं को ना मैंने सुबह ही बॉईल करके फ्रिज में रख दिया था ताकि इसमें मॉइस्चर बिल्कुल भी ना रहे। और अगर आप आलू इंस्टेंट बॉईल कर रहे हो ना तो मतलब इसे ओवर बॉईल नहीं करना। और इसके बाद इसे हम मोटे वाले ग्रेटर की साइड से अच्छे से ग्रेट कर लेंगे और पनीर को भी इसी तरह ग्रेट कर लेंगे। आप चाहे तो इन दोनों चीज़ों को ना हाथों से अच्छे से मसल सकते हो, लेकिन उसमें थोड़ा सा टाइम लगता है और थोड़ा सा मेहनत भी ज़्यादा लगती है। इसके बाद मैंने इसमें एक चम्मच कॉर्न स्टार्च का मिला दिया है और थोड़ा सा हम इसमें नमक भी डालेंगे स्वाद अनुसार। तो मैंने एक छोटा चम्मच इसमें नमक डाला है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको बैटर थोड़ा सा ज़्यादा गीला लग रहा है ना तो आप इसमें आधा या एक चम्मच कॉर्नफ्लोर का और डाल सकते हो। फिर हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और उसके बाद इसकी छोटी छोटी बॉल बनाकर हम तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे जो बैटर है ना वो एकदम स्मूथ है और मैं इसमें और कॉर्नफ्लोर नहीं मिला रही हूँ। और इसके बाद हाथों में लगा लेंगे थोड़ा सा तेल और छोटी छोटी बॉल बनाकर हम इसकी तैयार कर लेंगे। तो एक बार में मैंने यहाँ पे पाँच से छः बॉल ही बनाई है और ये थोड़ा सा हाथों में चिपक रहा है, इसलिए हम तेल लगाकर इसे अच्छे से मतलब बॉल बनाकर रेडी कर लेंगे। और तेल को मैंने यहाँ पे ना गर्म होने के लिए रख दिया है। तो तेल हमें बहुत ज़्यादा गर्म भी नहीं करना, मीडियम गर्म करना है तेल को। इन छोटी छोटी बातों को ध्यान में रखकर अगर आप कोफ्ता बनाते हो ना तो कोफ्ता बिल्कुल भी नहीं फटेंगे, एकदम परफेक्ट बनकर तैयार हो जाएँगे, चाहे आप इसे फ़र्स्ट टाइम ही क्यों ना बना रहे हो। और हमारे जो कोफ्ता है ना वो मैंने डाल दिए हैं डीप फ्राई करने के लिए। और जैसे ये नीचे से थोड़ा सा सिक जाएँगे उसके बाद हम इसे हल्के हाथों से ना करछी की सहायता से या चम्मच की सहायता से इसे पलट लेंगे। और कोफ्ता बनाते समय हमें एक और बात का ये ध्यान रखना है कि जब भी हमें इसे डीप फ्राई करने के लिए डालना है ना तो तुरंत इसे नहीं पलटना, थोड़ा सा हम इसे पहले नीचे की साइड से अच्छे से सिकने देंगे और उसके बाद ही हम इसे उलटते पुलटते हुए इसे अच्छे से डीप फ्राई कर लेंगे। तो मुझे तो ऐसा लग रहा है कि जैसे मैं गुलाब जामुन बना रही हूँ, क्योंकि बिल्कुल गुलाब जामुन के जैसे ये दिखाई दे रहे हैं। और निकाल दिया है मैंने अलग से इसे टिश्यू पेपर के ऊपर। और ये कोफ्ते ना इतने टेस्टी लगते हैं ऐसे ही खाने में कि आप इसे एज ए स्टार्टर भी खा सकते हो। सच बताऊँ तो मैंने जितने कोफ्ते बनाए थे ना उसमें से दो चार तो मतलब आरिकेत उठा के लेके चला गया और उसे भूख लग रही थी, इसीलिए वो बार बार मेरे पास इसी तरीके से ना आ रहा था और मैंने उसे दो और कोफ्ते दे दिए खाने के लिए।
तो चलिए, कोफ्ता की जो बॉल है ना, वो बनकर तैयार हो गई है और अब बना लेते हैं मलाई को। तो मैंने ये शुरू में जो काजू और मेलन सीड्स और प्याज को पकाया था, उसको हम डाल देंगे मिक्सी के जार में, क्योंकि वो ठंडा हो चुका है। बहुत देर पहले वैसे ठंडा हो गया था और इसे अब अच्छे से पीस लेंगे मिक्सी के जार में थोड़ा सा पानी डालकर और इसका एक स्मूथ सा पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए, हमारी जो वाइट ग्रेवी है ना, यानी मलाई कोफ्ता के लिए मलाई है, वो बनकर तैयार हो गई है। और अब कढ़ाई में डाल देंगे एक चम्मच घी और एक चम्मच बटर और इसे थोड़ा सा मेल्ट कर लेंगे बटर को घी के साथ और उसके बाद हम इसमें मलाई डाल देंगे, यानी ग्रेवी डाल देंगे और अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। और इसके बाद डालेंगे हम इसमें कुछ बेसिक मसाले। तो सबसे पहले मैंने जो मसाला डाला है वो काली मिर्च का पाउडर डाला है, वन फोर छोटा चम्मच, इलायची पाउडर वन फोर छोटा चम्मच, कसूरी मेथी आधा छोटा चम्मच, जीरा पाउडर वन फोर छोटा चम्मच, नमक डालेंगे हम इसमें स्वाद अनुसार और धनिया पाउडर भी मैंने इसमें एक छोटा चम्मच डाला है। और इसके बाद हम इसमें ना दूध डालेंगे। तो मैंने यहाँ पे आधा कप दूध लिया है और इसे अच्छे से डालने के बाद इसे लगातार हम इसी तरीके से चलाते रहेंगे और उसके बाद इसमें हम क्रीम भी डाल देंगे। तो मैंने यहाँ पे अमूल क्रीम डाली है आधा कप और अमूल क्रीम डालने से ना इसमें एक रिच फ्लेवर आता है और अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे और उसके बाद ना इसे हम एक बॉयल आने देंगे और उसके बाद जब इसमें एक बॉयल अच्छे से आ जाएगा हम इसमें कोफ्ता की बॉल डाल देंगे और ऊपर से डाल देंगे हम इसमें बारीक कटी हुई हरी मिर्च और साथ में अदरक के कुछ लच्छे भी और खूब सारा हरा धनिया। तो हमारी जो मलाई कोफ्ता है ना वो बनकर तैयार हो जाती है और बहुत ही सिंपल तरीके से, बहुत ही इजी तरीके से हमने इसे बनाकर तैयार किया है। कोई भी इसे बना सकता है। तो आज का जो लंच है ना वो बनकर तैयार है और साथ में मैंने ट्रायंगल पराठे भी बनाए थे। आप चाहे तो प्लेन रोटियां भी बना सकते हैं और पूरियां भी बना सकते हैं। तो आज के लंच में जो हमने बनाया था वो बनाया था सेवई की kheer, malai kofta, आलू गोभी और मटर की सूखी सब्जी। साथ में हम थाली में थोड़ा सा सैलेड भी रखेंगे और पापड़ भी रखेंगे तो हमारी जो थाली है ना वो एकदम कंप्लीट हो जाएगी। और आज की जो थाली है उसे हमने बहुत ही कम टाइम में बनाकर तैयार किया है और एकदम स्पेशल थाली है। आप चाहे तो इसे Rakshabandhan में बना लो, चाहे तो कोई स्पेशल Guest आ जाए आपके घर में तो आप फटाफट से इस थाली को बनाकर तैयार कर सकते हो। बहुत ही ईजी है इस, इन सभी चीज़ों को घर पर बनाना। तो कैसी लगी आपको आज की ये lunch की thali? अगर थोड़ी सी भी पसंद आ रही हो फ्रेंड्स तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलना। तो मिलते हैं अपनी इसी तरह की अगली स्पेशल lunch की thali में या lunchrecipe में। तब तक के लिए okay, bye bye and enjoy.